दोस्तो अब सभी का हमारे एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो में स्वागत है दोस्तो आज आप लोग इस वीडियो में कुछ एसे आजीब हो गरीब और अनोखे स्टंट देखने जा रहे हैं जिसके बारे में आपको शायद ही पता होगा इसलिए जादा टाइम वेश ना करते हुए चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो अब यह स्टंट देखिए जिसमें यह वेक्ती ने यमटी भी साइकिल से स्लाइड पे राइड करने की कोशिश की और ऐसा करना आसान नहीं होता जैसे कि आप देखी सकते हैं कि इसने कैसे पहले तो स्लाइड के टनल के अंदर अपने साइकिल को लेके गया और फिर वो टनल से गुजरते हुए बॉल जैसे आकार के स्लाइड पर पहुँच जाता है जहां पर वो अपने साइकिल से स्टंट करने लगता है और जो ये stunt आप लोग वीडियो में देख रहे हैं ऐसा करना आसान नहीं होता जिसके लिए बहुत अच्छी skills होना चाहिए नमबर दो आप सभी को पता ही होगा कि पहाडों पे लोग आसानी से गाड़ी नहीं चला पाते क्योंकि वहाँ पर सबसे जादा जान जाने का खत्रा रहता है पर अब इस वेक्ती को देखिए जो कि इस पतले से पहाड के रास्ते पर आसानी से साइकिल को चला रहा है और इस पहाड के पास ही खाई भी मौझूद है वेसे तो यह देखने में आपको उतना खतरनाक नहीं लग रहा होगा पर यह सच में जान लेवा होता है जो कि इस वेक्ती ऐसे पाड़ों पर स्टंट करता है चाहे वह रास्ता पतलाओ या छोटाओ इस वेक्ती बिना डरे ऐसे आसानी से स्टंट कर लेता है अभी यह देखे जिसे कोई आम इंसन करने के भी सोचेगा भी नहीं पर इस पर बिना डरे आसानी से स्टंट कर लेता ह नमबर 3, दोस्तो अगर आपको उचाई से डर लगता है तो यह आपके लिए नहीं है क्योंकि यह वेक्ति सिर्फ उचाई पर जाकर खड़ा नहीं होता बलकि एक पतले से जगा पर वो भी स्केटबोर्ड के उपर खड़ा हो जाता है और अगर ऐसा करते समय थोड़ी सी भी गलती हो गई तो आप समझी सकते हैं कि इसके साथ क्या हो सकता है नमबर 4, दोस्तो यह स्टंट कुछ अलग है क्योंकि इसमें यह वेक्ति पहले तो अपने शरीर पर आग लगा लेता है और उसके बाद अपने हाथों को गोडे से बांध कर अपने आपको 500 मीटर इतना दूर तक घसिटते हुए लेके जाता है और इसके शरीर पर पूरे 5 मिनट तक ऐसे ही आग चलता रहा जो कि यह वेक्ति स्टंट करते समय इसकी स्पीड 35 माइल पर अवर हो गई थी और यही खतरनक स्टंट के वज़े से इसका नाम Guinness Book of Fall Record में भी दर्च किया गया नमपर पांच वाटर रैफ्टिंग बहुत सारे पानी में किया जाता है जहां पर पानी का वे बहुत तेज होता है पर इस वेक्ति ने कुछ अलगी कर दिखाया क्यूंकि यह वेक्ति पहले तो कम पानी पर वाटर रैफ्टिंग करता है जो कि वह पहाड़ों पर मोजूद था और इस पानी की बहुपतली होने के वज़े से इन लोगों की स्पीड हद से जादा बढ़ गई थी जहाँ पर यह बहुत सारे पत्तों से टकराते हुए जाकर यह लोग सिधा नदी में गिर जाते हैं नमबर छे दोस्तों फिलिक्स नामक स्काइडाइवर ने सभी के होश उड़ा दिये थे क्यूंकि यह वेक्ति ने सिधा स्पेस से ही जंप कर दिया जिससे इसकी स्पीड नीचे आते समय तेरा सो किलोमीटर पर आवर से भी जादा हो गई थी इतने उपर से नीचे आने में बस फिलिक्स को पाँच मिनट ही लगा था पर यह स्टंट करते समय फिलिक्स को सास लेने भी भी काफी तकलीफ हो रहा था पर फिल भी इसने यह खतरनाक स्टंट कर गए सभी लोगों के होश उड़ा दिये अब इस वेक्ती ने रोप वाकिंग सबसे अलग किया यूँकि इसने रोप वाकिंग सीधा वालकेनों के यूपर ही कर डाला जिसके नीचे खतरनाक लावा भी मोजूद था और यह रोप वालकेनों से 800 फीट इतना उपर लगाया गया था जिससे वहाँ के लावा का टेमपरेचर 200 डिग्री फेरेनहाइट से भी ज़ादा था नमबर आट दोस्तों आप लोगों ने बहुत सारे रनिंग रेस को देखा होगा पर यह रनिंग उन सबसे अलग है क्योंकि यह वेक्ति ने रनिंग अपने शरीर पर आग लगा के किया वो भी बीना ऑक्सिजन टैंक है जिसने अपने पूरे शरीर पर आग को लगा कर 100 मीटर इतना दूर भाग कर यह खतरनाक स्टंट पूरा कर दिखाया और इसी के बज़े से इसका नाम विगनिस बुक अफ वॉल रिकॉर्ड में दर्ज किया गया तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेर और सब्सक्राइब भी कर देना